Friends, कैसे हैं आप सब। आज की वीडियो बहुत ख़ास है उन लोगों के लिए जो अपनी स्किन को glass skin में ट्रांसफॉर्म करना चाहते हैं। गाइस, मेकअप करके हर कोई अपनी स्किन पर ग्लो लेके आ सकता है, पर बात तो तब होती है जब बिना मेकअप के आपकी स्किन पे ग्लो दिखे, क्लियर दिखे। अगर आप अपने स्किन का प्रॉपर ध्यान रखते हैं, प्रॉपर तरीके से केयर करते हैं, तो आपकी स्किन पे भी आपको भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी मेकअप करने की और आपकी स्किन ऐसे ही बहुत खूबसूरत दिखेगी। तो, तो आज मैं कुछ ही स्टेप्स लेकर आई हूँ जो हर किसी की स्किन को सूट करेगी और कुछ ही मिनटों में आपकी स्किन भी glass skin की तरह बन जाएगी। तो चलिए चलते हैं फर्स्ट स्टेप की तरफ। क्लिनजिंग के लिए हमें यहाँ पे वन स्पून कर्ड चाहिए। पंद्रह ड्रॉप के लगभग आप इसमें लेमन के डाल दीजिए। दोनों को अच्छी तरीके से मिक्स कर कर लीजिए और ये जो है इससे आपको अपने फेस पे क्लिनजिंग करनी है। दो मिनट के लिए आप मसाज कर सकते हैं। कर्ड एक ब्लीचिंग एजेंट होता है, ब्लेमिशेस को दूर करता है और ये आपकी स्किन को बहुत ही अच्छे तरीके से क्लियर बनाता है। यहीं पर जब हम लेमन ले रहे हैं, लेमन विटामिन सी बहुत अच्छे से पाया जाता है, अच्छी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट होता है और ये स्किन को लाइटर बनाने में हेल्प करता है। जब आप इससे दो मिनट अच्छे तरीके से मसाज कर लें तब आप इसको अपने फेस से पोंछ लीजिए। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप, सेकंड स्टेप की तरफ। यहाँ पे आपको करना है स्टीमिंग। स्टीमिंग के लिए यहाँ पे मैं एक कंटेनर में पानी गर्म कर रही हूँ और इसमें सात आठ पत्तियाँ आप पुदीने की डाल सकते हैं, मिंट की डाल सकते हैं। जब ये अच्छे तरीके से उबल जाए तब आप इसको अपने फेस पे स्टीम ले सकते हैं। स्टीम से आपके जो फेस पे ब्लड सर्कुलेशन होता है वो बढ़ जाता है, ब्लड अच्छे तरीके से फ्लो करता है, जिसकी वजह से आपके स्किन पे ग्लो बहुत अच्छे तरीके से दिखता है। और यहाँ पे हमने मिंट लीव का यूज़ किया है जो कि एक्ने प्रोन स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। इसमें सैलिसिलिक एसिड पाया जाता है, विटामिन ए पाया जाता है, जो कि ऑयली स्किन के लिए ख़ास तौर से बहुत ही अच्छा होता है। स्टीम लेने के बाद अब चलते हैं हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ। यहाँ पे स्क्रब करना है। अब हमें स्क्रबिंग के लिए हम लेंगे एक छोटा सा टुकड़ा बनाना का, केला का एक छोटा सा टुकड़ा लेना है, जिसको आप अच्छे तरीके से मैश कर लीजिए। इसमें हम हाफ स्पून कॉफ़ी पाउडर लेंगे और वन स्पून के करीब शुगर लेना है, जिसके ग्रैनुअल्स छोटे होते हैं। इनको डालकर मिक्स कर लीजिए। अब आपको लगभग एक मिनट के करीब आपको अपने फेस पे इससे मसाज करनी है। बनाने में जो होता है बहुत ही हाई लेवल का एंटीऑक्सीडेंट होता है, जो कि फाइन लाइंस को दूर करता है, रिंकल्स को दूर करता है और हमारी स्किन को हाइड्रेट बना के रखता है। कॉफ़ी पाउडर बहुत अच्छा एक्सफोलिएटर होता है, ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाता है, इम्प्योरिटीज़ को रिमूव करता है और स्किन को स्मूदर और ब्राइटर बनाता है।
तो यहाँ पे इसे अच्छे तरीके से मसाज कर लेने के बाद आप इसको अपने अच्छे से किसी कॉटन से पोंछ सकते हैं, पोंछ लीजिए। तो चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ, फेस मसाज। ये फेस मसाज बहुत ही ख़ास है, बहुत इंटरेस्टिंग है। हम सिंपल अपनी उंगलियों से मसाज तो करते हैं, पर यहाँ पर आज मैं यूज़ कर रही हूँ कुछ इस तरीके के स्टोन्स का। ये इजीली आपको मार्केट में अवेलेबल हो जाएंगे, आ, कहीं पे भी आपको साइज़ आप देख लीजिए मिल जाते हैं। इसको अच्छे तरीके से क्लीन करके ये काफ़ी स्मूथ होते हैं, तो इससे आज हमको फेस पे मसाज करनी है। यहाँ पे मैं कोकोनट, आप चाहें तो आप अपनी स्किन के हिसाब से कोकोनट ऑयल भी ले सकते हैं या तो कि फिर आप आलमंड ऑयल भी ले सकते हैं। तो दोनों ऑयल जो आपको सूट करे आप वो ले सकते हैं। कुछ ड्रॉप्स लेनी है आपको और अपने फेस पे अच्छे तरीके से इसको लगा लीजिए। और जैसे जैसे मैं स्टोन्स के साथ अपने फेस पे मसाज कर रही हूँ, आप देख सकते हैं वैसे वैसे आप स्टेप्स भी फॉलो कर सकते हैं। लगभग पाँच मिनट के करीब आपको अपने फेस पे हल्की मसाज करनी है इन स्टोन्स की हेल्प से। ये आपके ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाएगी बहुत अच्छे तरीके से। और जिन लोगों को ख़ास तौर से फेस के मसाज की स्टेप्स नहीं आती है उनके लिए बहुत ज़्यादा सिंपल है इससे मसाज करना। तो मसाज हो जाने के बाद अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। नेक्स्ट स्टेप यहाँ पे फेस मास्क के लिए हम लेंगे वन स्पून गेहूं का आटा। गेहूं सबके घर में होता है, इसका आटा आपको लेना है एक चम्मच। पिंच थोड़ी सी हल्दी लेनी है आपको, एक टमाटर का पल्प लेना है और वन स्पून के करीब आप हनी ले लीजिए। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। कंसिस्टेंसी सही नहीं लगे तब आप इसमें रोज़ वाटर ऐड कर लीजिए और एक अच्छे से पेस्ट की कंसिस्टेंसी में बना सकते हैं। इसको मिक्स करने के बाद अब आप इसको अपने फेस पे अप्लाई कर लीजिए। आटा भी जो होता है ये हमारे स्किन के टॉक्सिन्स को रिमूव करता है, टैन को रिमूव करता है, डार्क स्पॉट्स को दूर करता है और स्किन के टेक्सचर को इम्प्रूव करता है। इसीलिए यहाँ पर हमने आटा का यूज़ किया है, मतलब कि गेहूं के आटे का। हल्दी में एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती है, हमारी स्किन को ब्राइटर बनाने में काफ़ी हेल्प करता है, कॉम्प्लेक्शन को इम्प्रूव करता है। यहाँ पे नेक्स्ट हम जो टोमेटो पल्प ले रहे हैं ये ग्लो लेके आता है, स्किन को टाइट बनाता है, टैन को रिमूव करता है। तो ये सारी चीज़ें जो कॉम्बिनेशन हमने ली है ये हमारे स्किन के लिए एक बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है। तो यहाँ पे आप फेस मास्क लगाइए और इसके बाद आप इसको 15 मिनट्स के लिए छोड़ दीजिए। 15 मिनट्स हो जाने के बाद अब आप इसको निकाल सकते हैं, वॉश कर सकते हैं। और वॉश करने के बाद आप अपनी स्किन से बहुत ज़्यादा प्यार करेंगे और बहुत ज़्यादा, बहुत ही अच्छी स्किन और आपकी बहुत खूबसूरत दिखेंगे आप। ये पूरी उम्मीद है मेरी। आप इस फेशी जो छोटी सी चार पांच स्टेप्स मैंने बताई है इसको फॉलो करिए और इसके जो भी रिज़ल्ट्स होते हैं प्लीज़ मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। आपके रिज़ल्ट्स मुझे मोटिवेट करते हैं और और अच्छी रेमेडीज़ लाने के लिए। तो प्लीज़ अपने रिज़ल्ट ज़रूर मेरे साथ शेयर करें। और अगर आप मुझे Instagram पे फॉलो करना चाहते हैं तो वहाँ पे भी कर सकते हैं, फेसबुक पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। तो ये था मेरा आज का वीडियो। होप करती हूँ आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलूंगी, तब तक के लिए बाय बाय। ध्यान रखिएगा अपना बहुत सारा।